नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिसंबर 2023 से कर सकेंगे रामलला के दर्शन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में रामलला मंदिर के लिए भूमि पूजन किया था। इसी के साथ भव्य राम मंदिर का निर्माण जोरों पर है। बता दें, मंदिर निर्माण का काम 40 प्रतिशत तक पूरा हो चुका है। अब मंदिर के प्लिंथ यानी प्रतिष्ठान का काम चल रहा है। दिसंबर 2023 तक नए मंदिर का निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा और आम जनता रामलला के दर्शन कर पाएंगे। अगर मंदिर निर्माण की बात करें तो सड़सठ एकड़ में मंदिर और परिसर का निर्माण कराया जा रहा है। साथ ही साथ अत्याधुनिक मशीनरी और तकनीकी के साथ ही मंदिर का निर्माण कार्य हो रहा है। मंदिर की नींव को 15 मीटर अंदर तक बनाया गया है। ग्रेनाइट के सिंगल पीस के ढाई टन वजनी करीब चौदह हजार पत्थर लगाए गए हैं। Jharkhand की राजधानी Ranchi में पिछले 24 घंटे के दौरान 38.2 मिलीमीटर वर्षा हो चुकी है। बता दें, जमशेदपुर में 46 मिलीमीटर, बोकारो में 19 मिलीमीटर और डाल्टनगंज में 5.1 मिलीमीटर वर्षा हुई है। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र ने सोमवार को यह जानकारी दी है। मौसम विभाग ने अगले कई दिनों का पूर्वानुमान भी जारी किया है। इसमें बताया गया है कि 16 अगस्त को राज्य में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हो सकती है। वहीं 17 अगस्त को भी कई जगहों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। 18 और 19 अगस्त को Jharkhand में लगभग सभी जगहों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। Jharkhand में सत्ताईस सौ सोलह शिक्षकों की जल्द होगी नियुक्ति। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Ranchi के मोराबादी मैदान से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरकार की प्राथमिकता गिनाई। जोहार के साथ संबोधन शुरू करते हुए सीएम ने Jharkhand के वीर शहीदों को नमन किया और Jharkhand वासियों समेत देशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं दी। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि देश की आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पूरे हर्षोल्लास के साथ मना रहे हैं। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि अनेक वीर योद्धाओं के शहादत के बाद हमें यह आज़ादी नसीब हुई है। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार विकास मूल मंत्र, आधार लोकतंत्र के दृष्टिकोण के साथ एक सशक्त राज्य के निर्माण के लिए निरंतर प्रयत्नशील है। स्वतंत्रता दिवस पर Jharkhand में आज़ादी का जश्न। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने dumka में झंडोत्तोलन किया। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि भारत सरकार की रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत dumka से कोलकाता, पटना तथा Ranchi के लिए सीधी उड़ान सेवा का रूट स्वीकृत किया गया है। जल्द ये हवाई सेवा से जुड़ जाएगा। बता दें, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने Ranchi के मोराबादी मैदान में झंडोत्तोलन किया। उन्होंने कहा कि सरकार गठन के बाद यह लक्ष्य तय किया गया था कि आज़ादी के संघर्ष में बलिदान देने वाले Jharkhand के वीर सपूतों के सपनों का Jharkhand बनाएंगे। जिन उम्मीदों को लेकर अलग Jharkhand का निर्माण हुआ था, हम उनको पूरा करने के लिए ईमानदार प्रयास करेंगे।
स्वतंत्रता दिवस पर सीएम Hemant ने पुलिस अफसरों को किया सम्मानित। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पुलिस पदाधिकारियों तथा पुलिस कर्मियों को सम्मानित किया। सीएम की ओर से विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक, वीरता के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक, अनुसंधान में उत्कृष्ट हेतु केंद्रीय गृह मंत्री पदक एवं सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक दिया गया। बता दें, Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने मुरारी लाल मीना, अपर पुलिस महानिदेशक एवं हवलदार महेंद्र प्रसाद Jharkhand Ranchi को विशिष्ट सेवा के राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया। वहीं शहीद सहायक अवर निरीक्षक बनुआ उरांव, पुलिस अवर निरीक्षक प्रकाश कुमार रजक, समादेष्टा कुणाल को वीरता के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक सम्मानित किया गया। बोकारो में झंडोत्तोलन से पहले हादसा, करंट लगने से सफाई कर्मी की मौत, दो पुलिसकर्मी घायल। Jharkhand के बोकारो सेक्टर 12 स्थित बोकारो पुलिस लाइन में सोमवार को करंट लगने से दो पुलिस के जवानों और एक दैनिक सफाई कर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। इन घायलों को बोकारो जनरल अस्पताल ले जाया गया, जहां पुलिस लाइन में काम कर रहे सफाई मजदूर के अस्पताल में मौत हो गई, जबकि पुलिस मेंस एसोसिएशन के बोकारो जिला मंत्री राजकुमार मुंडा गंभीर रूप से घायल हो गए। दोनों घायलों का इलाज बोकारो जनरल अस्पताल में चल रहा है। इस घटना के बाद बोकारो पुलिस लाइन में मातम का माहौल छा गया है। आपको बता दें कि झंडोत्तोलन के लिए पाइप लगाने के दौरान यह हादसा हुआ है। Ranchi में बसों की टैक्स माफी के लिए आए बाईस सौ छब्बीस आवेदन। लॉकडाउन में बसों का परिचालन बंद होने की अवधि के दौरान टैक्स माफी के लिए परिवहन विभाग ने अधिसूचना जारी की थी। इसकी अंतिम तिथि 14 अगस्त को खत्म हो गई। एक माह में Ranchi में कुल बाईस सौ छब्बीस आवेदन विभाग में जमा किए गए। इनमें बारह सौ तिरासी आवेदन स्वीकृत किए गए हैं, जबकि नौ सौ तैंतालीस आवेदन रिजेक्ट कर दिए गए। गलत वाहन नंबर समेत अन्य त्रुटियों के कारण आवेदन अस्वीकृत किए गए हैं। बाबा धाम में स्पर्श पूजा शुरू, शीघ्र दर्शनम कूपन से सड़सठ सौ पंचानवे कंवरियों ने किया जलार्पण। बाबा भोलेनाथ की स्पर्श पूजा शुरू हो गई है। वहीं सड़सठ सौ पंचानवे कंवरियों ने शीघ्र दर्शनम कूपन लेकर बाबा भोलेनाथ पर जलार्पण किया। बता दें, बाबा मंदिर का पट सुबह चार बजे खुलने के पूर्व कंवरियों की कतार तिवारी चौक तक पहुंच गई थी। पट खुलते ही पुजारी गौरव झा ने बाबा भोलेनाथ की सरदारी पूजा की। इसके बाद सुबह करीब सवा पाँच बजे से जलार्पण प्रारंभ कराया गया। आम कंवरियों का जलार्पण शुरू होते ही दिन के करीब आठ बजे कतार जलसार चिल्ड्रेन पार्क तक रही। कंवरियों की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए बाबा मंदिर के मंझला खंड में सुबह दस बजे से लेकर पट बंद होने तक लगातार काठ गेट चलता रहा।
सरायकेला के इच्चा खरकई डैम का बदलेगा स्वरूप। देश के अंदर Jharkhand की अलग पहचान है। खनिज संपदा से परिपूर्ण Jharkhand में इस वर्ष सुखाड़ की स्थिति है। अगर कृत्रिम सिंचाई व्यवस्था होती तो शायद आज किसानों को सुखाड़ का सामना नहीं करना पड़ता। उक्त बातें स्वतंत्रता दिवस पर मुख्य समारोह में झंडोत्तोलन के बाद सरायकेला खरसावां जिलावासियों को संबोधित करते हुए राज्य के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने कही। मंत्री श्री सोरेन ने कहा कि हम उन शहीदों को नमन करते हैं जिन्होंने ब्रिटिश साम्राज्यवाद से भारत माता को आज़ाद कराया। उस लड़ाई में Jharkhand के भी कई वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी है। यह विभिन्न भाषा एवं धर्म के लोग रहते हैं और देश को एक सूत्र में परोकर रखे हुए हैं। Ranchi के स्कूलों में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया स्वतंत्रता दिवस। Ranchi शहर के सभी स्कूलों में हर्षोल्लास के साथ स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। बच्चों में जबरदस्त उत्साह का माहौल देखने को मिला। झंडोत्तोलन होते ही स्कूलों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिसमें छोटे छोटे बच्चे तिरंगा के साथ भारत माता के जयकारे लगाते नजर आए। इसी क्रम में दिल्ली पब्लिक स्कूल Ranchi के प्रांगण में समस्त विद्यार्थियों, शिक्षकगण, शिक्षकेतर कर्मियों की मौजूदगी में आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत स्वतंत्रता दिवस धूमधाम से मनाया गया। इस पावन अवसर पर राष्ट्रीय ध्वजारोहण विद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राम सिंह ने किया। गुमला में उपायुक्त सुशांत गौरव ने किया झंडोत्तोलन। स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर झमाझम वर्षा के बीच सोमवार को परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम गुमला में उपायुक्त सुशांत गौरव ने तिरंगा फहराया। इससे पूर्व उपायुक्त ने परेड की सलामी ली। उपायुक्त ने परेड का निरीक्षण किया। पीडीजे संजय ने न्यायालय परिसर में, एसपी ने पुलिस लाइन में, डीडीसी ने कार्यालय परिसर में तिरंगा फहराया। बता दें, पिछले चार दिनों से हो रही वर्षा के बाद भी उत्साह में कमी नहीं आई। आन बान और शान के साथ सभी प्रखंडों के सरकारी गैर सरकारी संस्थानों में झंडा फहराया गया। लोग छाता, रेनकोट पहनकर कार्यक्रम स्थल पहुंचे। हालांकि वर्षा के कारण सड़क पर कम लोग नजर आए। डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने लोहरदगा के बीएस कॉलेज में किया झंडोत्तोलन। देश की आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ पर अमृत महोत्सव के तहत लोहरदगा बीएस कॉलेज स्टेडियम में स्वतंत्रता दिवस के मौके पर सोमवार को राष्ट्रीय तिरंगा शान से लहराया गया। बतौर मुख्य अतिथि स्थानीय विधायक सह Jharkhand सरकार के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने झंडोत्तोलन किया। इससे पहले मंत्री द्वारा परेड का निरीक्षण किया गया, साथ ही तिरंगे को सलामी भी दी गई। बता दें, कार्यक्रम के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने वाले को सम्मानित किया गया। Jharkhand सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, उपायुक्त डॉक्टर बागमारे प्रसाद कृष्ण और एसपी आर राजकुमार ने सम्मानित करने का काम किया।
Ranchi के अल्बर्ट एका चौक पर लगाई गई दही हांडी। श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव समिति की ओर से अल्बर्ट एका चौक पर श्री कृष्ण का जन्मोत्सव धूमधाम से मनाया जाएगा। दो दिवसीय कार्यक्रम का उद्घाटन 19 अगस्त को होगा। बता दें, रविवार को सुबह साढ़े सात बजे समिति के संरक्षक संजय सेठ व अध्यक्ष मुकेश काबरा, महासचिव जवाहर तनेजा सहित समिति के सदस्यों के नेतृत्व में जन्माष्टमी महोत्सव पर होने वाले दही हांडी फोड़ो प्रतियोगिता के लिए एक मटकी को सजा कर टांगा गया। इसे प्रतीकात्मक तौर पर लगाया गया है। इस अवसर पर संरक्षक संजय सेठ की अध्यक्षता में श्री राम मंदिर के समिति के सदस्यों के साथ बैठक हुई, जिसमें 19 और 20 अगस्त को आयोजन भव्य रूप से मनाने का निर्णय लिया गया। हजारीबाग के विवेक को राष्ट्रपति वीरता पदक। अदम्य उत्साह और साहसी अभियानों में वीरता प्रदर्शित करने के लिए हजारीबाग जिले के विवेक कुमार तिवारी को राष्ट्रपति के वीरता पदक से पुरस्कृत किया गया। इसकी घोषणा स्वतंत्रता दिवस 2022 की पूर्व संध्या पर ही की गई। बता दें, विवेक की तैनाती जम्मू और कश्मीर में है और वह वैली क्वात कमांडो के सदस्य हैं। विवेक और उनकी टीम ने कश्मीर घाटी में अब तक 50 से अधिक आतंकवादियों को मार गिराया है और इनमें से कई आतंकवादी ए प्लस प्लस श्रेणी के थे। करंट लगने से तीन भाई बहनों की मौत, सीएम Hemant ने जताया शोक। झारखंड की राजधानी Ranchi के कांके थाना क्षेत्र के अरसंडे में एक ही परिवार के तीन भाई बहनों की ग्यारह हजार वोल्ट के नंगे तार की चपेट में आने से मौत हो गई। घटना रविवार की देर शाम की है। संध्या साढ़े सात बजे के आसपास विनीत कुमार झा अपने घर के छत पर लगे तिरंगा झंडा को ठीक करने गया था। आंधी पानी में तिरंगा झंडा गिर गया था। जैसे ही विनीत झंडा ठीक करने लगा, हवा की झोंका में लोहे का पाइप छत से दो फीट की दूरी से गुजर रहे बिजली के तार से सट गया। पलक झपकते ही विनीत की मौत हो गई। Ranchi सिविल कोर्ट के 27 वरिष्ठ अधिवक्ता सम्मानित। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Ranchi सिविल कोर्ट में प्रधान न्यायायुक्त ए के राय ने झंडोत्तोलन किया। नए जिला बार के भवन के समक्ष Ranchi जिला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष शंभू प्रसाद अग्रवाल ने झंडोत्तोलन किया। इस मौके पर वकालत के 50 साल पूरे करने वाले 27 वकीलों को Ranchi जिला बार एसोसिएशन ने सम्मानित किया। एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार विद्रोही ने कहा, हम लोग स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं सालगिरह मना रहे हैं। इस अवसर पर अमृत महोत्सव पूरा देश मना रहा है। एसोसिएशन 50 साल की वकालत पूरा करने वाले अधिवक्ताओं को सम्मानित कर रहा है। यह काफ़ी हर्ष की बात है।
Jharkhand में लाल सलाम पर लगाम डीजीपी। Jharkhand में वर्ष 2019 से 2022 के बीच पिछले तीन वर्षों में सुरक्षा बलों की कार्रवाई में कुल इक्यावन नक्सली मारे गए हैं, जबकि कई शीर्ष कमांडरों समेत 1526 नक्सलियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। सोमवार को स्वतंत्रता दिवस की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर राजधानी Ranchi में पुलिस मुख्यालय में झंडोत्तोलन के बाद अपने संबोधन में राज्य के पुलिस महानिदेशक नीरज सिन्हा ने बताया कि सुरक्षा बलों की कार्रवाई में पिछले तीन वर्षों में कुल इक्यावन नक्सली विभिन्न मुठभेड़ों में मारे गए। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार नक्सली में एक पोलित ब्यूरो सदस्य, एक सेंट्रल कमेटी सदस्य, तीन स्पेशल एरिया कमेटी सदस्य, एक क्षेत्रीय कमेटी सदस्य, बारह जोनल कमांडर, तीस सब जोनल कमांडर और इकसठ एरिया कमांडर शामिल हैं। Jharkhand में छह महीने में भरे जाएंगे सैंतीस हजार पद, सीएम Hemant. स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित मुख्य राजकीय समारोह में यहां झंडोत्तोलन किया और परेड की सलामी ली। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराने के बाद समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों और प्रयोगशाला सहायक समेत अन्य के सैंतीस हजार से अधिक पद रिक्त हैं। इन पदों पर नियुक्ति के लिए विशेष अभियान चलाकर छह महीने में नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण करने का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालयों में शिक्षकों के रिक्त सत्ताईस सौ सोलह पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना जेपीएससी को भेज दी गई है। वहीं उन्होंने कहा कि बिजली क्षेत्र में निरंतर सुधार के साथ ही राज्य के शहरी क्षेत्र को हरा भरा बनाए रखने के लिए एक पेड़ लगाने पर पाँच यूनिट बिजली मुफ्त उपलब्ध कराने की योजना पर कार्य किया जा रहा है। बिना फाटक वाली क्रॉसिंग पर ट्रेन ने मारी ऑटो को टक्कर। मालगाड़ी में लगे रेल इंजन ने सड़क पार कर रहे टेम्पो को टक्कर मार दी, जिससे चालक की घटनास्थल पर दर्दनाक मौत हो गई। घटना छोटका काना गांव जाने वाली सड़क पर बीते रात हुई। बता दें, बरका काना मुरी रेल खंड के टीआरडी ऑफिस के समीप बरका खाना से मुरी के लिए खुली मालगाड़ी के इंजन ने सड़क पार कर रहे टेम्पो को टक्कर मार दिया। इसके बाद टेम्पो लगभग 30 फीट घसीटता हुआ गया। टक्कर से टेम्पो के परछक्के उड़ गए। धनबाद के गोमो स्टेशन में दो सहायक लोको पायलट घायल। धनबाद के गोमो रेलवे स्टेशन परिसर में क्रू लॉबी तथा मुख्य क्रू नियंत्रण कार्यालय के समक्ष झंडोत्तोलन के दौरान डेटोनेटर फटने से गोमो तथा कोडरमा के एक एक सहायक लोको पायलट घायल हो गए। दोनों घायलों का इलाज प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में हुआ। जानकारी के अनुसार स्टेशन परिसर में झंडोत्तोलन के दौरान डेटोनेटर फूटने की परंपरा वर्षों से चली आ रही है। सोमवार को मुख्य क्रू नियंत्रक तथा क्रू लॉबी के समक्ष झंडोत्तोलन किया जा रहा था। रेल पटरी पर डेटोनेटर पहले से बांधी थी। झंडोत्तोलन होते ही डेटोनेटर फोड़ने के लिए उस पटरी से एक इलेक्ट्रिकल इंजन पास कराया जा रहा था।
इस दौरान मुख्य क्रू नियंत्रक कार्यालय के पास डेटोनेटर का कुछ भाग उड़कर गोमो के सहायक लोको पायलट शशि भूषण कुमार के दाएं हाथ के बाजू में घुस गया। वहीं क्रू लॉबी के पास डेटोनेटर का कुछ टुकड़ा कोडरमा के सहायक लोको पायलट दीपक कुमार के पेट में घुस गया। देश बनेगा job creator, Tata steel MD. स्वतंत्रता दिवस की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर टाटा स्टील जमशेदपुर प्लांट परिसर में कंपनी के global CEO and MD TV Narendran ने झंडोत्तोलन किया और परेड की सलामी ली। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया की नज़र अपने देश पर है, रोजगार एक मुद्दा है, लेकिन आने वाले समय में भारत जॉब क्रिएटर देश होगा। टाटा स्टील ने देश की आज़ादी के साथ साथ पचहत्तर वर्ष में कई चुनौतियों का सामना करते हुए विकास के मार्ग पर चलकर विश्व में अपनी पहचान बनाई है। Jharkhand के चौदह पुलिसकर्मियों को वीरता पदक। भारतीय पुलिस सेवा के ऑफिसर के विजय शंकर सहित Jharkhand के चौदह पुलिसकर्मियों को पंद्रह अगस्त के मौके पर police medal for gallantry award प्रदान करने की घोषणा की गई है। इसमें नक्सली हमले में शहीद Jharkhand पुलिस के छह जवान भी शामिल हैं। इसके अलावा Ranchi जिला बल में पदस्थापित इंस्पेक्टर वेंकटेश कुमार को डिस्टिंग्विश सर्विस के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक और ग्यारह पुलिस अफसरों व कर्मियों को मेरिटोरियस सर्विस के लिए पुलिस पदक देने की घोषणा की गई है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पदक पाने वाले पदाधिकारियों, कर्मियों की सूची जारी की है। Jharkhand में इकतीस सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति शुरू। राज्य के 510 प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से आवेदन जमा करने की तिथि घोषित कर दी गई है। राज्य में इससे पहले भी तीन बार प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति हुई। जब भी शिक्षकों की नियुक्ति हुई, पद रिक्त रह गए। कई विषयों में योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले। वहीं राज्य में गणित, भौतिकी, रसायन व अंग्रेजी में शिक्षकों के सबसे अधिक पद रिक्त रह गए हैं। जंक फूड के कारण हड्डियाँ हो रही कमजोर। जंक फूड या फास्ट फूड हमारी हड्डियों को नुकसान पहुँचा रहा है। जब हम जंक फूड खाते हैं तब हमारी हड्डियों के लिए जरूरी प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन और मिनरल नहीं मिल पाता। इससे हड्डी कमजोर होने लगी है। खराब जीवन शैली, एक्सरसाइज नहीं करना और खान पान की आदतों में बदलाव के कारण इन दिनों युवाओं में हड्डियों से जुड़ी बीमारियां बढ़ रही है। धनबाद में बिहार कोलियरी कामगार यूनियन का दो फाड़। प्रखर मार्क्सवादी चिंतक ए के राय द्वारा सत्तर के दशक में स्थापित बिहार कोलियरी कामगार यूनियन दो फाड़ हो गई है। रामगढ़ में संपन्न दो दिवसीय दसवें अधिवेशन के अंतिम दिन मार्क्सवादी समन्वय समिति और सीपीआई आमने सामने आ गए। अध्यक्ष पद पर हुए विवाद के बाद दोनों ने अपनी अपनी कमेटी की घोषणा कर दी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.